दोस्तों, राम मंदिर का भव्य उद्घाटन 22 जनवरी 2024 को होने जा रहा है। इस दिन मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम किया जाएगा। भगवान श्री राम का मंदिर अयोध्या में बनकर के तैयार हो चुका है और मंदिर में भगवान श्री राम के विराजमान होने की तारीख नज़दीक आती जा रही है और जैसे जैसे वो तारीख नज़दीक आ रही है वैसे वैसे अयोध्या में चमत्कार बढ़ते जा रहे हैं। मैंने इससे पहले वीडियो में आपको बताया था कि जटायु अपनी सेना के साथ अयोध्या पहुंच गए हैं। वहां 30 सालों से विलुप्त हुआ पक्षी गिद्ध बहुत आयत में, जिनकी तादाद लाखों में है, अयोध्या में जाकर के अपना जमावड़ा डाल दिया है और वो भी भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा का महोत्सव देखना चाहते हैं। और अब इस वीडियो में मैं एक ऐसा ही आश्चर्यजनक आपके लिए आश्चर्य लेकर आई हूँ जिसे देश दुनिया की खोज एजेंसियां, उनके वैज्ञानिक भी देखकर परेशान और हैरान नजर आ रहे हैं। उनके साइंस का कोई भी फैक्ट, कोई भी सिद्धांत इस चीज़ को समझने में असफल है। कई लाखों साल पहले जीवित जामवंत जी की सेना भी भगवान श्री राम का दर्शन करने के लिए अयोध्या पहुंच चुकी है। आपको जानकर के ये बड़ा आश्चर्य होगा और आप कहेंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो मैं कह रही हूँ वो बिल्कुल सत्य है। अयोध्या में 22 जनवरी के महोत्सव को देखने के लिए जामवंत की सेना पहुंच चुकी है। रिछ अर्थात भालू राजा जामवंत नाम आपने सुना होगा, बड़ा परिचित सा नाम है। जहाँ रामायण का नाम आएगा वहाँ जामवंत का नाम जरूर आएगा। दोस्तों, सतयुग में ब्रह्मदेव के अश्रुओं से पैदा हुए थे जामवंत। जामवंत महाशक्तिशाली थे, बड़े बलवान थे और उन्होंने सात अवतारों की सेवा की और ये सात अवतार जो श्री हरि विष्णु के हुए थे उनको अपने नेत्रों से देखा। सोचिए कितने बड़े विद्वान, कितने बड़े बलवान, कितने बड़े शक्तिशाली वीर थे जामवंत। भगवान श्री राम का जब जन्म हुआ तो जामवंत जी ने उनकी सेवा भरपूर की थी। जामवंत जी भगवान श्री राम के लीगल एडवाइजर के रूप में जाने जाते हैं, कानूनी सलाहकार के रूप में जाने जाते हैं। जामवंत का उन गिने चुने मंत्रियों में स्थान था जो भगवान श्री राम को समय समय पर सुझाव दिया करते थे और भगवान राम उनको भी मानते थे। जामवंत जी कोई छोटे मोटे योद्धा नहीं थे, हनुमान जी से भी अधिक शक्तिशाली और बलवान और पराक्रमी वीर थे। जामवंत जी कोई साधारण भालू नहीं थे। जब भगवान श्री राम ऋषिमुख नामक पर्वत पर पहुंचे थे तो वहां भी जामवंत जी ने ही भगवान श्री राम को सलाह दी थी कि हे प्रभु, बाली महापराक्रमी है, यदि आप बाली के सामने जाओगे तो निश्चित ही आपकी पराजय हो जाएगी, क्योंकि बाली में आधा बल आ जाता है दूसरे व्यक्ति का और बाली को मारना संभव नहीं है। वही व्यक्ति बाली को मारेगा जो इन वृक्षों को जो कि दोस्तों ताड़ के वृक्ष थे, उन्हें एक ही बाण से ढा देगा। भगवान राम ने परीक्षण किया और सातों वृक्षों को एक ही बाण से ढा दिया और बाली भगवान श्री राम के हाथों वीर गति को प्राप्त हो गया। अब बात करते हैं जब माता सीता की खोज करने के लिए वानरों को इधर उधर भेजा जा रहा था तो जामवंत जी, हनुमान जी, अंगद जी को भी एक सैनिक टुकड़ी की कमान सौंप दी थी। उनकी सैनिक टुकड़ी दक्षिण दिशा को गई थी। दोस्तों भगवान श्री राम कहते हैं, सुनो वीर अंगद हनुमाना, जामवंत मत धीर सुजाना, सकल सुवत मिल दक्षिण जाओ, सीता सुध पूछो सबकाऊ। कि तुम तीनों एक सैनिक टुकड़ी के साथ दक्षिण दिशा को जाओ और वहां सीता को खोजने का प्रयास करना। वहीं जामवंत जी को जब सीता का पता चला तो दोस्तों जटायु के बड़े भाई संपाति ने बता दिया। तो उस समय वानर समुद्र को पार करना चाहते थे तो जामवंत जी स्वयं अपने बल का वर्णन करके कहते हैं कि जब बलि से छल करने के लिए भगवान श्री हरि विष्णु ने वामन अवतार धारण किया था, उस समय मैं बड़ा तरुण रहा था और मैंने सात प्रदक्षिणा वामन भगवान के उस विराट स्वरूप की की थी जिन्होंने तीन पगों संपूर्ण लोकों को नाप लिया था। परंतु प्रदक्षिणा करते समय मेरा पैर एक महामाई गुरु नामक पर्वत है, वह एक ऋषि तपस्या करते थे और उन ऋषि के आश्रम को छू गया तो ऋषि ने मुझे श्राप दे दिया कि जाओ तुम बूढ़े हो जाओगे, तुम्हारी शक्ति का ह्रास हो जाएगा, परंतु फिर भी मैं आज भी पचानवे योजन समुद्र को लांघ सकता हूँ। सोचे कितने बड़े शक्तिशाली थे जामवंत जी। भगवान श्री राम के लीगल एडवाइजर के रूप में काम किया था, या कह सकते हैं कि कानूनी सलाहकार के रूप में जामवंत जी ने काम किया था। दोस्तों जब राम रावण का युद्ध आरंभ हुआ, जब भगवान श्री राम की सेना लंका में पहुंची तो वहां भी जामवंत जी ने ही भगवान श्री राम को अपनी सलाह दी। अब अगर हम जामवंत जी की युद्ध भूमि की बात करें तो जो कोई छोटे मोटे योद्धा नहीं थे। जब रावण के वीर पराक्रमी पुत्र मेघनाथ ने भगवान राम की सेना पर नागों की वर्षा की थी, नाग फांसों से संपूर्ण वानरों को बांध लिया। भगवान श्री राम लक्ष्मण सहित हनुमान जी सहित बंधन में हो गए थे, ऐसा रामायण में लिखा हुआ है। केवल एक वीर योद्धा शेष रहा था, वो था जामवंत, और जामवंत ने दुष्ट मेघनाथ को जमीन पर पटक लिया था। पटकते हुए उनको घुमा करके लंका में फेंक दिया और ऐसा फेंका था कि लंका में तीन दिन तक मेघनाथ की बेहोशी नहीं गई। मेघनाथ मूर्छित ही पड़े रहे। उस संपूर्ण युद्ध में जामवंत को रोकने वाला एक भी वीर योद्धा नहीं था। राम रावण युद्ध में जब रावण का वध हुआ, उससे पहले रावण से भी जामवंत जी कई बार भिड़े और रावण जामवंत के प्रहार को नहीं झेल सके। यहाँ तक कि कुंभकर्ण से भी जामवंत जी के भिड़ने का वर्णन लिखा हुआ है, परंतु कुंभकर्ण भी जामवंत को मूर्छित नहीं कर पाए।
जामवंत भगवान श्री राम को हर समय सलाह देते रहे और उसी की सलाह पर चलकर भगवान श्री राम ने लंका को विजय किया। दोस्तों, तो ऐसे महान योद्धा थे जामवंत जी। इसी के साथ जामवंत जी के बारे में कहा जाता है कि जब भगवान श्री राम अपने परम धाम को गए, सरयू के तट पर जल समाधि में मग्न होकर के अपने चतुर्भुजी रूप में आए, उस समय जामवंत जी से कहा था कि तुम लंबी आयु तक जीवित रहोगे, लेकिन उनका काल निश्चित नहीं किया। कहीं कहीं द्वापर के अंत तक का वर्णन भी मिलता है और द्वापर में भी जो भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ तो वहाँ भी जामवंत का वर्णन आता है। भगवान श्री राम ने जामवंत को वरदान दिया था, क्योंकि उन्होंने खुद भगवान श्री राम से ये वरदान मांगा था कि प्रभु मुझे आज तक कोई योद्धा ने पराजित नहीं किया, मुझे युद्ध चाहिए। तो भगवान श्री राम ने कहा कि जामवंत जी, तुम्हें युद्ध कोई प्रदान नहीं कर सकता, तुम्हें युद्ध मैं प्रदान करूंगा और द्वापर युग में श्री कृष्ण रूप में अवतरित होऊंगा और तब तुम्हें पराजित करूंगा, तब तुम समझ जाना कि मैं आपका स्वामी श्री राम हूँ। जामवंत जी ने पूरे युग इंतजार किया और गुजरात के आसपास के क्षेत्र में जामवंत जी की गुफा है, वहाँ एक पुत्री के साथ रहते थे। भगवान श्री कृष्ण की जब स्यमंतक मणि का विवाद चला सत्राजित के साथ, तो स्यमंतक मणि को खोजते हुए भगवान श्री कृष्ण जामवंत की गुफा में पहुंच गए और वहां उस महावीर योद्धा ने स्वयं साक्षात पार ब्रह्मा श्री हरि विष्णु के अवतार श्री कृष्ण से 28 दिन तक घोर संग्राम किया था। सोचिए कितना शक्तिशाली था जामवंत, उन्हें साधारण तरीके से पराजित नहीं किया जा सकता था। फिर वो 28वें दिन बाद अपने प्रभु को पहचान गए और वहां अपनी पुत्री का वर्ण भगवान श्री कृष्ण के साथ कर दिया, जिसका नाम जामवंती वर्णित है, और स्वयं तपस्या के लिए चले गए थे। लेकिन जामवंत की मृत्यु का विवरण कहीं नहीं मिलता। किसी भी पुराण में, किसी भी ग्रंथ में, किसी भी रामायण में ये नहीं लिखा हुआ है कि जामवंत जी की मृत्यु हो गई थी। वो स्वयं तपस्या के लिए चले गए थे और अनंत काल तक हिमालय के क्षेत्र में तपस्या कर रहे हैं दोस्तों। और वही समय अब नज़दीक आ गया, क्योंकि जब भगवान श्री राम का जन्म अयोध्या में हुआ तब देवतागण अयोध्या में आए थे। लेकिन अब वही उत्सव, क्योंकि भगवान श्री राम अपने मंदिर में विराजमान होंगे और वो समय है 22 जनवरी। दोस्तों, ज़्यादा दूर नहीं है, वो समय अब नज़दीक आ चुका है और उस दिन जब भगवान श्री राम अपने मंदिर में विराजमान होंगे तो अपने प्रभु के दर्शनार्थ करेंगे। भालू की एक टुकड़ी पहुंच चुकी है। बहुत से पत्रकारों ने ये दिखाया है कि अयोध्या के आसपास भालू का एक विशाल समूह देखा गया है, जिनमें बहुतायत में संख्या थी और वो भालू अयोध्या के नज़दीक आ गए हैं। तो क्यों आए हैं? वो भी भगवान श्री राम का उत्सव देखना चाहते हैं, वो नज़ारा देखना चाहते हैं कि भगवान श्री राम को इंडिया के प्राइम मिनिस्टर किस तरह से विराजमान करेंगे।
उस समारोह में प्रधानमंत्री पीएम योगी आदित्यनाथ, आनंदीबेन पटेल और बड़े-बड़े दिग्गज वीआईपी वहां सम्मिलित होंगे। कई खेल हस्तियां भी सम्मिलित होंगी। सुरक्षा व्यवस्था के लिए जितनी भी एजेंसीज हैं, सुरक्षा एजेंसीज, उनको चौकन्ना कर दिया है। वहां कोई परिंदा भी पैर नहीं मार सकता, क्योंकि भगवान श्री राम का जन्म महोत्सव है और ऐसे समय को देवता भी छोड़ना नहीं चाहते। देवगण भी उस समय आकाश में उपस्थित हो जाएंगे। तो दोस्तों, इतना कुछ जानने के बाद हम कह सकते हैं कि अयोध्या में आगे और भी चमत्कार हो सकते हैं। फिलहाल अभी से ये चमत्कार मैं आपकी सेवा में प्रस्तुत कर चुकी हूँ। और बंदरों की बात करूँ तो वानर तो अयोध्या में बहुत पहले से ही थे। हनुमानगढ़ी नामक एक पावन मंदिर है और उस मंदिर के आसपास हजारों की संख्या में वानर देखे जा सकते हैं। वानरों की कई प्रजातियां हैं जो हनुमान जी की श्रेणी के वानर हैं। वो इस समय चित्रकूट से अयोध्या पहुंच गए हैं। तो अब भगवान श्री राम अपने गर्भगृह में स्थापित मंदिर में विराजमान होंगे। अयोध्या में पूरे तरीके से महोत्सव मनाया जाएगा। यदि दर्शकों आपको भी अयोध्या जाने का मौका मिले तो आप ज़रूर जाएं और हमें कमेंट करके लिखें कि कौन-कौन भाई अयोध्या 22 तारीख को जाएंगे। एक और खबर पर आते हैं दोस्तों, जो कि आई है वृंदावन से, जहां श्री राम जन्मभूमि के सवाल पर श्री केशव प्रसाद मौर्य ने कुछ ऐसा कह दिया जिसने भारत में रह रहे मुस्लिम मौलानाओं को परेशान करके रख दिया है। दरअसल ये बात है वृंदावन की, जहां साध्वी ऋतंभरा देवी का जन्मदिन मनाया जा रहा था और साध्वी ऋतंभरा का ये 60वां जन्मदिन था, जिस पर 3 दिवसीय कार्यक्रम था। यहाँ पर देश के गृह मंत्री अमित शाह जी को भी आना था, लेकिन खराब मौसम के चलते वो नहीं आ पाए। इसी बीच में केशव प्रसाद मौर्य जी से एक सवाल पूछा जाता है, जिसका जवाब वो ऐसा देते हैं कि भारत में एक हलचल शुरू हो जाती है। केशव प्रसाद मौर्य उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम हैं। इस मौके पर जब डिप्टी सीएम ने ये सवाल किया तो श्री राम जन्मभूमि के बाद अब क्या होगा, उन्होंने जवाब दिया कि राम मंदिर तो बन गया है, अब श्री कृष्ण जन्मभूमि की तैयारी की जा रही है। 22 जनवरी को अपने गांव, अपने शहर को अयोध्या और अपने घर को श्री राम मंदिर समझकर आप सभी लोग दिवाली मनाएं। यानी कि केशव प्रसाद मौर्य जी ने ये बात कह दी है कि अब राम मंदिर के बाद बारी है श्री कृष्ण जन्मभूमि की, जिसको लेकर देश भर में आंदोलन शुरू भी किए जा चुके हैं। और बस इंतज़ार है 22 जनवरी का, जब 22 जनवरी को भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। उसके बाद ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि श्री कृष्ण जन्मभूमि की मुक्ति की तैयारी भी शुरू हो जाएगी, क्योंकि डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने ये कहा है कि श्री कृष्ण मंदिर की तैयारी की जा रही है। इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ बीजेपी में इस मुद्दे को लेकर चल रहा है और उम्मीद है कि 2024 के चुनाव में ये बात जनता के सामने भी रखी जाएगी। आपको क्या लगता है दोस्तों इसके बारे में कमेंट्स में ज़रूर बताना। आइए दोस्तों अब बात करते हैं उस अद्भुत खबर के बारे में जो कुछ दिन पहले अयोध्या से आई थी, जिसमें ये बताया जा रहा था कि अयोध्या में महात्मा जटायु पहुंच चुके हैं। दोस्तों आपको याद होगा कि सन 2000 के बाद से ही कहीं भी गिद्ध दिखाई नहीं देते थे और अचानक 23 साल बाद अयोध्या नगरी में गिद्धों का झुंड पहुंच गया है। लोग कह रहे हैं कि ये साक्षात जटायु हैं जो भगवान श्री राम के मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए आए हैं।
दोस्तों, अयोध्या से जटायु जी के प्रवेश की ये खबर जैसे ही लोगों को मिली, ये ट्विटर पर वायरल हो गई। बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ इसको लेकर ट्वीट करते हुए दिखे। इसके अलावा बड़े-बड़े यूट्यूबर्स भी इस पर वीडियो बना रहे हैं। मीडिया भी कवरेज करने के लिए अयोध्या पहुंच चुकी है, क्योंकि ये अपने आप में बड़ी खबर है कि जटायु जी अयोध्या पहुंच चुके हैं। आप में से ज़्यादातर लोगों ने यहाँ देखा होगा कि पिछले कई दशकों से गिद्ध हमें भारत में देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन अचानक इनका पूरे भारत में और कहीं नहीं, सिर्फ एक जगह पर दिखना ये किस और इशारा कर रहा है, आखिर क्यों ये गिद्धों के बड़े-बड़े समूह अयोध्या पहुंच रहे हैं। लोग ये कहने लगे हैं कि अब गिद्ध केवल किताबों में ही देखने को मिलेंगे, ऐसे साक्षात देख पाना तो नामुमकिन सी बात है, लेकिन ये अब हो रहा है रियल में, तो ये एक चमत्कार है दोस्तों, वो भी अयोध्या में जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। ये अपने आप में एक चमत्कार है। जहाँ तक जटायु का सवाल उठता है तो जटायु का रामायण में जिक्र मिलता है कि महाराज दशरथ के वे मित्र थे। देवासुर संग्राम में उन्होंने महाराज दशरथ का साथ दिया था और उसके बाद जब माता सीता का हरण हुआ तो उस समय जटायु ने जब देखा कि रावण माता सीता को लिए हुए आसमान में चला जा रहा है पुष्पक विमान पर, तो जटायु ने पूरी कोशिश की कि माता सीता को बचा लें। इसीलिए उनको बचाने के लिए आसमान में जटायु उड़ते हुए पहुंचे और रावण से युद्ध हुआ। तो दोस्तों, जटायु का अंत में रावण ने तलवार से एक पंख काट दिया, जिस कारण से जटायु नीचे पृथ्वी पर आ गिरे। बाद में जब भगवान राम उनके समीप पहुंचे तो उन्होंने कहराते हुए जटायु को देखा, तो उन्होंने हैतात कहकर संबोधन किया। जटायु जैसे कि पूरी कहानी बताते हैं, भगवान राम ने ये भी कहा कि हम आपको अमर कर देते हैं, लेकिन जटायु ने कहा कि नहीं, मुझे अमरता नहीं चाहिए, मुझे ऐसा समय दोबारा नहीं मिलेगा। तो धन्य हो जटायु की, धन्य हो प्रभु श्री राम की। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.